हेलो दोस्तों, aaj ke es video में हम लोग सीखने वाले हैं कि Hcf और lcm को कैसे निकाला जाता है। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न है, चार अंकों का Hcf और lcm को निकालना है। देखिए हम लोग सबसे पहले Hcf को निकालने के लिए सीखेंगे। देखिए Hcf को निकालने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर कोई ऐसा संख्या से लगाना है जो संख्या से सभी संख्या में भाग लगता हो। जैसे देखिए यहाँ पर सभी संख्या जो है वह है सम संख्या, तो यहाँ पर लगाएंगे दो से। देखिए दो से बारह में यह लग जाएगा छः बार में, दो से अठारह में यह लगेगा नौ बार में, दो से चौबीस में यह लग जाएगा बारह बार में, दो से छत्तीस में यह लगेगा अठारह बार में। अब देखिए हम लोग फिर से इस तरह से करेंगे। अब हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो सभी संख्या है इसमें लगने वाला कौन सा संख्या होगा। जैसे देखिए अगर हम लोग दो से लगाते हैं तो इसमें लगेगा, लेकिन देखिए दो से नौ में भाग नहीं लगेगा, तो हम लोग देखिए दो से नहीं लगाएंगे। अब देखिए हम लोग देखेंगे तीन से, तीन से देखिए छः में भी लग जाएगा, नौ में भी लग जाएगा, बारह में भी लगेगा और अठारह में भी लगेगा। तो अब हम लोग यहाँ पर तीन से लगाएंगे। देखिए तीन से छः में यह लग जाएगा दो बार में, तीन से नौ में यह लग जाएगा तीन बार में, तीन से बारह में यह लग जाएगा चार बार में, तीन से अठारह में यह लग जाएगा छः बार में। अब हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर कोई भी संख्या से या सभी संख्या में भाग लग रहा है कि नहीं। देखिए यहाँ पर दो से सभी संख्या में नहीं लगेगा, तीन से भी नहीं लगेगा, यानी देखिए यहाँ पर कोई भी संख्या से नहीं लगेगा। तो अब देखिए हम लोग सबसे पहले Hcf को लिखेंगे। Hcf को लिखने के लिए यहाँ पर देखिए यह दोनों संख्या जो आया है इसका हम लोग आपस में गुना को करेंगे। यानी देखिए दो से गुना तीन में करें तो यह हो जाएगा छः, यानी देखिए इस प्रश्न का जो Hcf होगा वह हो जाएगा छः। अब देखिए आपको lcm को निकालने के लिए यहाँ पर लगाना है दो से, यानी देखिए दो से दो में लग जाएगा एक बार में, दो से तीन में नहीं लगेगा, दो से चार में यह लग जाएगा दो बार में, दो से छः में यह लगेगा तीन बार में। अब देखिए हम लोग फिर से इस तरह से करेंगे और यहाँ पर अब लगेगा तीन से। देखिए यहाँ पर एक है, तीन से तीन में यह लग जाएगा एक बार में। देखिए तीन से दो में भाग नहीं लगेगा, अब हम लोग तीन से लगाएंगे तीन में, यह लग जाएगा एक बार में। अब देखिए lcm को निकालने के लिए यहाँ पर देखिए ऊपर में और यहाँ पर नीचे में जो भी संख्या है इसका हम लोग आपस में गुना को करेंगे। देखिए यहाँ पर दो था तो यहाँ पर दो का गुना को किया गया है, इसके बाद तीन है, इसके बाद दो, इसके बाद तीन। देखिए नीचे में एक का गुना को नहीं किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या है इसका हम लोग आपस में गुना को करेंगे। दो से गुना तीन में करें तो यह हो जाएगा छः, छः से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा बारह, बारह से गुना तीन में करें तो यह हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा बहत्तर। यानी देखिए इस प्रश्न को हल करें तो इसका hcf आ जाएगा छः और इसका lcm निकाले तो वह आ जाएगा बहत्तर। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि इस तरीका का उपयोग करके hcf को और lcm को कैसे निकाला जाता है।